हालो फ्रेंट वेल्कम डू माई चैनल आप सब लोगों की यह रिक्वेस्ट रहती है कि मैं कोई इस तरह का कलर बताईए जो की नैचुरल हो विदाउट पीपीडी हो बिना इंडिगो का हो और साथी साथ बिना मेहंदी का हो हिना बेज्ट हेर कलर्स काफी मैंने आपके लिए रिव्यू किये हुए अपने चैनल पे और बहुत सारे और कलर्स भी जो कि नो अमोनिया हो या फिर 90 परडिसेंट नाचुरल इंग्रीडियंट से बनाए गए हो अपने चैनल पे रिव्यू किया हुआ है एर डाइस का जो कि यह दावा करते हैं कि यह हैर कलर नाचुरल है आप इसको लगा सकते हैं विद डेमो मैंने सारे जो हैर कलर्स हैं आपके साथ शेयर किये हो है आप लोगों की डिमांड पे मैं सर्च करती रहती हूँ कि कौन सा ऐसा नया कलर मार्केट में आया है मैं आपको शेयर करूंगी एक ऐसा हेयर कलर जो की ना तो पीपीडी है उसमें नो अमोनिया नो पीपीडी नो हाइड्रोजन नो हिना नो इंडिगो, नो स्टेन्स मीन्स कोई भी कलर नहीं छोड़ेगा आपकी स्कैल्प के उपर नाचुरल हेयर स्टेटनर का काम भी करेगा साथ ही साथ ये 99.9% नो इरिटेशन और रियक्शन के साथ बनाया गया है और 110% ये नाचुरल है प्लस ये आपके दाड़ी और मूच को भी कवर करेगा मीन्स दाड़ी मूच को भी आप ब्लाक कर सकते हैं इसको यूज करके ऐसा इसमें लिखा है, इस प्रोड़क्ट के बारे में हम डे मो करेंगे, रिजल्ट दिखाऊँगी और साथी साथ इस product के बारे में बताऊंगे कि क्या ये product है और इसमें क्या-क्या ingredients हैं क्योंकि बहुत सारे chemical वाले product market में आ जाते हैं जिसमें ये लिखावा मिलता है कि ये पीपीडी नहीं है अमोनिया नहीं है इसमें लेकिन जब आप ingredient list उसकी देखते हैं तो आपको बहुत स आपको बहुत सारे ऐसे ingredients मिल जाते हैं जो कि chemical से भरे हुए होते हैं PPD है या फिर hydrogen peroxide है ये सारे के सारे इतने ज्यादा हामफुल होते हैं हमारे लिए कि हमारे बालों को तो नुकसान करते ही करते हैं scalp को नुकसान करते ही करते हैं साथ में हमारी health जो है उसको भी डाउन कर देते हैं कहीं न कहीं हमें वो नुकसान करता है तो chemical से दूर रहे और कुछ ऐसे products अगर आपकी नजर में है तो आप मुझे share कर सकते हैं ताकि मैं उनको review करूं अगर मुझे सही लगता है तो मैं उसको review करूंगी video बनाऊंगी आप लोगों के लिए इससे हम सब की help होती है क यह color कैसा है परचेज करने से पहले अगर आप इसका review और result देख लेते हैं तो आपको charity हो जाती है कि यह आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो friends आप लोगों की request पर यह video है थोड़ा साभी अच्छा लगे तो इसे share जरूर करिएगा हम लगाएंगे gray hair पे और आप देख सकते हैं कि gray hair पे scalp में भी बहुत अच्छे से मैं इसको लगाऊंगी हर तरफ से कान के आगे से और पीछे से पूरे बालों पे इसको जिस तरह से हम मुलतानी मिर्टी लगाते हैं कोई भी clay का mask लगाते हैं मोटी थिक layer मैं लगा रही हू कि अच्छा लगाते हैं मिलेंगे आपने इस वीडियो को पूरा जरूर देखना है और अगर अच्छा लगे लगांगे शकुरे मिलेगे तो इसको जरूर फॉर्वर्ड करिएगा आपने फ्रैंट और फैमिली वारों के साथ तो सबसे लगाने के लिए सबसे पहले आपके बाल दुले होए होने चाहिए और आपके बाल डाम्प ने छी थोड़ा सा पानी लगा हूँ अची आपके बालों में तो यहां पे बाल के उपर अच्छे से लगाएंगे और इसको हम रखेंगे कम से कम 2-3 गंटे 2-3 गंटे रखेंगे और जो यह प्लास्टिक के रैपर से मैं इसको रैप कर रही हूं और इन्होंने यह डिफाइन किया है बताया है अपनी इसको छोड़ देंगे में प्लास्टिक से लगाएंगे वहाँ पर आपके जो ग्रेय हैर है वह कवर नहीं होंगे तो इसको अच्छे से कवर कर लीजेगा दो गंटे कम से कम लिखा है दो से तीन गंटे तो तीन गंटे भी आप रख सकते हैं बहुत जादा ग्रेय है तो आप तीन गंटे रखिएगा इस वीडियो में इसमें मैं आपको शेयर करूँगे कि हमने कितने गंटे रखे और कितन रिजल्ट आया हमारे पास तो यह तो है प्रोसीजर इस तरह से आपने लगाना है और उसके बाद रिजल्ट मैं आपके साथ शेर करूंगी पहले हम इस प्रोड़क्ट के बारे में जान लेते हैं तो फ्रेंट यह है नाचुरल हेर क्ले का आयरवेदिक शुगर पाउडर जो की नोन अलर्जिक ग्रेएर ट्रीटमेंट के लिए है नंबर सावंटीन मैंने मंगा है जो की नाचुरल ब्लाक कलर है हेर कलर है यह आयरवेदिक शुगर पाउडर से बना हुआ 99.9% नोन अलर्जिक है ISO 9001 से सर्टिफाइड है 100% हरबल माडिसिन से भी एपरूव है और जी एमपी है ना फ्रेंज़ की हम बात करें तो इसका में डैमो दिखाऊंगी आपको किस करेव से लगाना है किस करे से से उतारना है आपको कार एपा चुड़ को सिरतश्कार है जो कना ही इसमें इसमें आपके न स्पिपीड नहीं है पेच D work- it in नो पेपीडी हेर कलर देख रहे हैं जो महंदी या इंडिगो के अलावा कोई ऐसा कलर देख रहे हैं जो कि आपको नुकसान भी ना पहुंचाए और आपके बालों को काला कर दे तो यह उन लोकों के लिए हो सकता है आपको इसमें शेर करोंगी 25 ग्राम में ये सब इंग्रीडियन्स हैं जो की हैं तामर भसम2 । फटकरी बसम 2 ग्रांगं स्वांगा भसम 2 ग्रांगं Aa शंक भसम 8 ग्रांगा गोदंती भासम 8 ग्राम, शुकती भासम 8 ग्राम, रिगा श्रिग 32 ग्राम, प्योर लाइम एक्स्टाक्ट 20 ग्राम और प्योर चौक पुहा 29 ग्राम, कसिस भासम 12 ग्राम, इन सब को अगर हम एड करते हैं तो 125 ग्राम बनता है, इननोंने 100% इंग्रिजेंट्स डिटेल दी है, क पानी के साथ किसे भास के कंटेनर में आप इसको बना सकते हैं, जिस तरह से हम तिन पेस्ट बनाते पानी को यूज करके और उसके बाद आपने इसको अप्लाई करना है, तो चलिए, उसको हम एप्लाई करेंगे और כitने गंडे के लिए रखना है, साथ-साथ मैं आप beauty करें तो चलिए पहले देख लेते हैं कि इसमें है क्या क्या, यह इसी तरह से मेरे पास आया था, और यहां देख सकते हैं, दो यहां पर पकेक्स हैं, और इसको हम यूज करेंगे, हेर पे, तो इसलिए हमने पहले काच का बाउल ले लिया है, तो यहां पर आपको हाफ पाउच जो है वो इनाफ होगा, यूज करना, यह आप देख सकते हैं, यह इस तरह से है, और फॉर्म में, यहां पर मैंने हाफ से भी थोड़ा सा कम मैंने ले लिया है, और आइ तिंक टीस में चॉक पाउडर है, तो यह ज़से तरह से मुलतानी मिट कोई पैक लगाते हैं, उसे साफ से बनेगा, और इसमें हमने पानी यूज करना है, पानी यूज करके हम इसका पेस्ट बनाएंगे, तो आपने हिना इंडिगो तो बहुत देखे होंगे, बहुत ही यूज भी किया होगा, तो यह एक मिट्टी, आप क्या सकते हो, प्ले जो ह इसमें अप्लाई करेंगे, आप देख सकते हैं कि लंप्स नहीं रहने चाहिए, इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे, और इसको हम अप्लाई करेंगे, ग्रे हेर पे, आफ्टर रिजल्स भी शेयर करूंगी, वीडियो अगर थोड़ा सब्सा लग रहा है, तो लाइक और कमें जरूर कर दीजिये, शेयर भी जरूर कर दीजिये, और मुझे कमेंक सक्षिन में आपका प्यार, आपका सपोर्ट चाहिए, आप अपनी कोई भी राई दे सकते हैं अपने comment सेक्षिन में, वीफ सकते हैं इस तरह से माइन इसका पेस्ट बनाया है, अब इसमें कोई भी लाम क्लेस्ट तो थोड़ास में इसको और पतला कर लूगी हलका सा जादा पतला नहीं करेंगे हम अगर ज़रुवत होगी जब हम इसको अपलाई करेंगे क्योंकि यह फास्टराइम हम यूज कर रहे हैं तो देखते हैं किस तरह से टिकता है बालों पे और किस तरह से हमेंसे लगाना चाहिए सो यह हमारा त्यार हो गया है चलिए इसके अप्लिकेशन देखते हैं यह एक लेज़ बेज़ प्रोड़क्ट है लेज़ बेज़ मीन्स इसमें कले है कावलिन कले यूज़ किया गया है डीप कंडिशनिंग ओयल को हाइली रिकमेंड किया गया है आक्टर वाश इन्होंने बोला है कि इमिडेटली आपने हेर ओयल लगाना है आपने हेर ड्रायर यूज़ नहीं करना है साथ ही साथ आपने कंसिस्टेंसी जो है पेस्ट की नॉर्मल बनानी है न जादा थिक बनानी है न जादा थिन बनानी है और आपने इसको कवर करना ही करना है प्लास्टिक रैपर से कवर नहीं करेंगे तो ये कलर नहीं देगा ये सारी इंस्ट्रक्शन्स थी हमने फॉलो किया मुझे ये प्रड़क्ट थोड़ा डिफरेंट लगा और ये पहली बार मुझे मिला I was like searching की कोई भी अच्छा सा मेरे को hair color मिले जो कि मैं आप लोगों को recommend कर पाऊँ तो मैं search कर रही थी और मेरी नजर इस product पर पड़ी तो आप इस product को देख सकते हैं पूरा review इसी video में है और friends ये आप देख सकते हैं कि जहां पे wrapper नहीं लगा था वहां पे white hair वैसे के वैसे हैं means वो cover नहीं हुए है जहां पे अच्छे से हमने cover कर लिया था इसको हमने 2-5 गंटे के लिए रखा है उसके बाद normal पानी से आपने वाश कर दिया है result आपके सामने है तो friends जैसे ये normal पानी से वाश करके वाश रूम से आप बाहार निकलेंगे तो आपके hair में बहुत ज़्यादा खुजली टाइप की होगी या ऐसा लगेगा कि आपको कुछ sensation सा हो रहा है sensation means आपको जो हमारी ये भस्म यूज की गई है इसमें भस्म का combination है इसमें तो भस्म जो यूज की गई है उसको पानी से निकालने के बाद आपको हलका सा जलन कह सकते हैं आप या फिर sensation कह सकते हैं और अगर आप साथ के साथ गिले बालो में ही हलका सा आप डाम कर लें अपने hair को साथ के साथ आपने hair oil लगाना है यहाँ पर मैंने sweet almond oil लगाये था आप coconut oil, olive oil, जो भी तेल लगाते हैं वो ज़रूर लगाएगा अधरवाई sensation होगी और तेल लगाने के बाद वो sensation बिलकुल खतम हो जाती है so this was the negative point कि एकदम से जब आप बालों को धोएंगे टावल से हलका डाम करेंगे तो आपको लगेगा कि सिर में पता नहीं क्या हो रहा है और जब आप oil लगाएंगे तो वो आपको ठंडग देगा आपकी जो इचिंग है जलन हो रही है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी जो हामफुल चीजे है इसमें नहीं है अब मेरा रिव्यू ये है कि अगर आप 100% नाचुरल चीजे देख रहे है हीना इंडिगो आपके लिए काम नहीं कर रहा है या फिर आपको जंजट लगता है कि आपने यूज नहीं करना तो आप इसको ट्राइ कर सकते है और इसका जो कलर है कलर 100% ब्लाक नहीं आया है जहां-जहां हमने लगाया था मेभी अगर हम आदा गंटा और रखते इसको अपने हेड के उपर तो शायद इसका अच्छा कलर आता लेकिन हमने इसको 2 सवा 2 गंटे में दो दिया था क्योंकि ग्रे हेर बहुत जादा थे तो अगर आपके ग्रे हेर जादा हो तो आप इसको 3 गंटे के लिए रखें और प्लास्टिक रैपपर से ज़रूर रैप करें ताकि इसमें कोई भी हवा न जाए और आपका जो कलर है वो अच्छे से आए तो इस तरह से अगर आप ये इंस्ट्रक्शन्स फोलो करेंगे तो आप इसको यूज कर सकते हैं दो पैकेट मेरे पास थे जिसमें से आधा मैंने लगाया था और आधे मैं से भी थोड़ा बच गया था यहाँ पर ये पाकेट जो है दो पैकेट हमारे 4 से 5 बार लग सकते हैं जेंट्स के हेर पे और इसको हम दाड़ी और मूच पे भी लगा सकते हैं सेम तरीका रहेगा दाड़ी मूच पे भी लगाने के बाद आपने उसको रैप कर लेना है हवा नहीं जाने चाहिए दो गंटे के लिए रखे और आपके बाल काले हो जाएंगे तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बार में दिया गया है प्रोडक्ट अच्छा लगा हो तो परचेस कर सकते हैं और साथ ही साथ इसको यूज भी कर सकते हैं तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट और शेयर करिएगा आगे मिलते हैं अच्छे इंपोर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक खेर